नेक्स्ट अब हम लोग लेंगे exteriour angle ऑफ triangle, यानी कि exterior, exterior angle of a triangle. जैसे मान लो बनाते हैं ट्रायंगल ऐसे, देखिएगा थोड़ा मेरी बात समझिएगा बच्चे। देखो ना, मैंने इस साइड बी सी को थोड़ा एक्सटेंड किया, कहाँ तक, डी तक। तो देखो तो जो ये एंगल होता है इसको बोलते हैं exteriour angle. क्या बोलते हैं, exteriour angle. अगर आपका ऐसे हो, मान लो मैंने अब ऐसे थोड़ा इधर अब मैंने एक्सटेंड किया, ठीक है, इधर एक्सटेंड किया, तो this angle is known as exterior angle, ठीक है। अच्छा देखो मान लो अगर हम इसको ऐसे अगर बना रहे हो, ऐसे ए बी ये C A D, this angle is called exterior angle, ठीक है, एंड सो ऑन। देखो बच्चों ने यह होता है किसी triangle का exterior मतलब क्या होता है, जो बाहर का एंगल होता है ना, जो triangle के बाहर बनता है, तो इनको बोलते हैं exteriour angle. और इस exteriour angle की प्रॉपर्टी होती है, क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है, कहता है कि जो exteriour angle होता है, ठीक है ना, जो exteriour angle होता है, यानी कि अगर इसका नाम दे दें, क्या नाम दे दें, exteriour angle, यहाँ पे लिखते हैं exterior angle A C D, यानी ये एंगल है ना, ये एंगल। तो यह जो exteriour angle होता है वह क्या होता है, अपने इंटीरियर एंगल के, यानी है ना, अपने अंदर के एंगल के सामने के जो दो एंगल होते हैं उनके सम के इक्वल होता है, यानी कि एंगल हो जाएगा एंगल ए और एंगल बी, हो जाएगा एंगल ए और एंगल बी। थोड़ा एक बार फिर मेरी बात सुनिएगा। कहता है कि जो exteriour angle होता है, exteriour angle वो क्या होता है, तो वो अपने अंदर के एंगल के, अपने अंदर के एंगल के जो फेस टू फेस जो दो एंगल बनते हैं, यानी कि अपने अंदर के एंगल के सामने के जो दो एंगल होते हैं उनके सम के इक्वल होता है, ठीक है। जैसे मान लो अगर देखो हम अगर इसकी बात करेंगे इस फिगर के लिए, तो ये है ना, तो जो इसका ये हो जाएगा exteriour angle, मानते हैं ई है, तो हो जाएगा ए बी ई या E B A, angle A B E बराबर, ये मेरा क्या होगा, देखो ना मैंने क्या बोला कि अपने अंदर के एंगल के सामने के, सामने के जो दो एंगल हैं उनके सम के बराबर हो जाएगा, यानी कि angle A plus angle C, ठीक है। और सेम देखो ना इसमें जो ये होगा exteriour angle, अपने अंदर के इस एंगल के सामने के जो दो एंगल होते हैं इनके सम के इक्वल, यानी कि angle D C B, D C B जो होगा वो एंगल ए और एंगल बी के सम के इक्वल हो जाएगा, एंगल ए और एंगल बी के सम के इक्वल हो जाएगा। और ऐसे हम exteriour angle का टॉपिक था, मैंने आपको बताया। थोड़ा इस पर एक देखते हैं एग्जाम्पल देख लो छोटा सा।
यहाँ देते हैं, मान लो अगर ये मेरा एंगल है, ठीक है, triangle है, मान लो मेरा यह एंगल 110 का हो, ठीक है, और यह एंगल कितना हो 50 का, तो मुझे ये एंगल फाइंड करना हो। देखो आ, तो आपको क्या पता है बाई रूल कि अगर ये exteriour angle हो तो लिखो एंगल ए सी डी बराबर क्या होता है, अपने अंदर के एंगल के सामने के जो एंगल होते हैं, अपने अंदर के एंगल के यानी इसके सामने के जो दो एंगल हैं इनके सम के यह इक्वल, यह एंगल इक्वल होगा, यानी कि angle A plus angle D. तो यहाँ देखो एंगल ए सी डी कितना दिया है 110 और एंगल ए कितना दिया है 50 degree, angle, angle sorry angle D नहीं होगा, ये एंगल बी होगा ना, यहाँ पे एंगल बी हो जाएगा, एंगल बी। देखो हम अगर यहाँ से एंगल बी निकालते हैं तो इसको इधर ट्रांसफ़र करेंगे 110 minus fifty degree and that is your 60 degree. तो हम ऐसे exteriour angle अगर किसी triangle में हो तो उसके हम अंदर के कोई एक एंगल हम आराम से निकाल सकते हैं, या जो भी अंदर होगा हम उसको फाइंड कर, कर सकते हैं। तो ये था concept of exterior angle of triangle. Hello दोस्त, अब हम लोग अगला जो टॉपिक है उसको हम जा रहे हैं बताने, उसका नाम है triangle inequality. देखो इसकी हिंदी होती है असमिका, ठीक है, तो खैर आपको हिंदी से मतलब नहीं है, मतलब कि इसका टॉपिक क्या है या कैसे आपको डिफाइन हम करेंगे ये आपको मेन है जानना। तो देखो बना बनाते हैं एक triangle, ठीक है ना, इसे बनाते हैं एक triangle, मान लो लेते हैं triangle ए बी सी, ये लेते हैं साइड ए या side B small side C. देखो ना हमेशा हम ना हमेशा हम triangle के जो साइड होते हैं उसको हम स्मॉल लेटर से ही रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखो इसमें एक रूल बोलता है, triangle inequality कहती है कि क्या कहती है, sum of sum of any two sides of a triangle is always sorry is always greater from greater from third side. यही आपकी होती है triangle inequality. देखो बस मैंने एक चीज़ यहाँ पे ये लिखा है कि जो triangle होता है उसमें जो triangle inequality होती है कहता है कि अगर कोई triangle है तो उसमें उसके किसी भी दो साइड का सम, किसी भी दो साइड का सम जब थर्ड साइड से ग्रेटर होगा तभी उस मेजर के यानी कि जो उस triangle के जो साइड की जो, जो आपके पास क्या है मेजरमेंट है उस मेजरमेंट के triangle आप डिफाइन कर पाओगे, यानी कि आप उसका कंस्ट्रक्शन कर पाओगे। मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि अगर कोई triangle ए बी सी है, ठीक है ना, अगर कोई triangle ए बी सी है तो यह triangle तभी फॉर्म हो, होगा जब उसमें उसके किसी दो साइड का सम थर्ड साइड से क्या हो, ग्रेटर हो। यानी कि तो लिखेंगे so according to this rule क्या हो जाएगा, ए प्लस बी अगर आपका बड़ा हो जाएगा सी से तभी ये भाई यह triangle ए बी सी क्या होगा, पॉसिबल होगा।
triangle be possible, ये आता है। अगर आपका बी प्लस सी ग्रेटर होगा ए से तभी आपका ट्रायंगल क्या होगा, पॉसिबल होगा। अगर आपका ए प्लस सी ग्रेटर होगा बी से तभी यह ट्रायंगल आपका पॉसिबल होगा। तो वही आपका बोलता है ट्रायंगल इक्वलिटी। क्या बोलता है? ट्रायंगल इक्वलिटी कहता है कि किसी ट्रायंगल में अगर उसके किसी दो साइड का सम अगर थर्ड साइड से ग्रेटर होता है तभी वह ट्रायंगल क्या होता है, डिफाइन होता है। जैसे एक लेते हैं एग्जाम्पल, यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ लेते हैं एग्जाम्पल। मान लो कि कोई ट्रायंगल मैंने ऐसे बना दिया, मान लीजिए कोई ट्रायंगल ए बी सी है, इसको ले लो थ्री या फाइव या लो सिक्स। ठीक है बच्चे, तो हम कहें कि क्या यह ट्रायंगल डिफाइन होगा कि नहीं होगा, यानी कि आप इसको बना पाओगे एक्चुअल में कि नहीं। तो देखो मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि अगर कोई भी ट्रायंगल होता है तो उसमें अगर ट्रायंगल इक्वलिटी रूल फॉलो कर रहा है तभी वो ट्रायंगल बन के तैयार होता है, वरना नहीं होता। तो देखो ना, इसके लिए तुम क्या चाहिए, देखो इसमें आप ना चेक करो कि क्या इसमें इस ट्रायंगल के किसी दो साइड का सम क्या थर्ड साइड से बड़ा है। तो देखो भाई अगर हम थ्री प्लस फाइव करेंगे क्या मिल जाएगा एट, एट क्या है इस सिक्स से बड़ा है। अच्छा अगर हम फाइव प्लस सिक्स करेंगे यानी यह दो साइड कितना आ जाए इलेवन, इलेवन क्या है इस साइड से भी बड़ा है। अच्छा मान लो हम अगर थ्री प्लस सिक्स करते हैं तो क्या आ जाएगा नाइन, और नाइन क्या है फाइव से बड़ा है। तो देखो ना हम कह सकते हैं कि if the side of a triangle three five is six, therefore this type of measurement of triangle will be possible. यानी कि अगर इस ट्रायंगल ए बी सी के कोई तीन साइड तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर हैं तो हम इस ट्रायंगल को इक्वलिटी के अकॉर्डिंग हम इसको डिफाइन या इसको हम बना सकते हैं। और यही था आपका छोटा सा लेकिन इम्पोर्टेंट ट्रायंगल इक्वलिटी। थोड़ा एक बार फिर सुनते हैं, ट्रायंगल इक्वलिटी कहती क्या है, कहता है कि अगर किसी ट्रायंगल में उसके किसी दो साइड का सम थर्ड साइड से हमेशा अगर क्या हो ग्रेटर हो तभी वह ट्रायंगल डिफाइन होता है, वरना डिफाइन नहीं होगा। आई थिंक कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।